Hello students, welcome back. तो स्टूडेंट्स, आज के वीडियो लेक्चर में अपन अध्याय चार का पार्ट टू पढ़ेंगे। पार्ट वन आपने पढ़ी लिया, अगर नहीं पढ़ा तो उसका लिंक आपको नीचे मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से जा कर के विजिट कर सकते हैं। तो देखते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन है अल्पसंख्यक वर्ग। अल्प का मतलब होता है कम, संख्यक मतलब जिनकी संख्या कम हो, ऐसे वर्ग जिनकी संख्या कम हो, ठीक है, उन्हें बोलते हैं हम अल्पसंख्यक वर्ग। तो पहले मैं क्वेश्चन को पढ़ देता हूँ, मैंने इसका आंसर लिखा है, ठीक है, उसके बाद मैं समझाता भी चलूँगा, याद हो जाएगा, चिंता ना करें। अल्पसंख्यक वर्ग का निर्धारण समाज की कुल जनसंख्या में वर्ग या समूह की स्थिति के आधार पर होता है। यानी कि समाज के अंदर उसकी स्थिति कैसी है, मतलब उनकी संख्या कैसी है, कम या ज़्यादा है, ठीक है। जिन समूह की यहाँ पे संख्या है, ठीक है, संख्या कम होती है उन्हें अल्पसंख्यक कहा जाता है। समाज के अंदर जिन समूहों की या जातियों की संख्या या जिन धर्मों, जिस धर्म को मानने वाले लोगों की संख्या कम हो उन्हें बोलते हैं हम अल्पसंख्यक, ठीक है। जिन समूहों की संख्या कम होती है उन्हें अल्पसंख्यक कहा जाता है। अर्थात समाज में जिस धर्म या जाति के सदस्यों की संख्या बहुत कम है वे अल्पसंख्यक हैं। समाज के अंदर यानी कि किसी धर्म हो सकता है या किसी जाति के लोग जिनकी संख्या कम हो तो उन्हें हम बोलेंगे अल्पसंख्यक, ठीक है। भारत में अल्पसंख्यक वर्ग का निर्धारण मुख्य आधार, भारत में अल्पसंख्यक वर्ग निर्धारण का मुख्य आधार धर्म है। यानी कि भारत में हम धर्म के आधार पर पता करते हैं कौन अल्पसंख्यक, यानी कि जिस धर्म के लोग कम हैं उन्हें हम अल्पसंख्यक की श्रेणी में रख देते हैं, ठीक है। अल्पसंख्यक का मतलब है जिनकी संख्या कम हो, यानी कि जिस धर्म को मानने वाले लोग कम हैं तो वो हो गया धर्म अल्पसंख्यक। आ रही ना बस समझ में। अब है हमारा अगला पॉइंट, इस आधार पर मुख्य रूप से बौद्ध धर्म के लोग हो गए, जैन, ईसाई, सिख के तथा इस्लाम धर्म के अनुयायियों को अल्पसंख्यक वर्ग में गिना जाता है। तो इन लोगों के लिए हम अल्पसंख्यक कहते हैं। हिंदू भारत में है बहुसंख्यक, यानी कि हिंदुओं की संख्या ज़्यादा है तो बहुसंख्यक हो गया। और जैसे ईसाइयों की संख्या कम है, सिख की संख्या कम है, जैन धर्म को मानने वाले लोगों की संख्या या बौद्ध, तो ये है अल्पसंख्यक, यानी कि इनकी संख्या कम है, ठीक है। हालांकि भारत में कुछ राज्य ऐसे भी हैं जहां हिंदू भी अल्पसंख्यक की स्थिति में है, वह हिंदू कम है। जैसे बात करें अरुणाचल प्रदेश हो गया, मिजोरम, पंजाब, नागालैंड, है ना, मणिपुर और जम्मू कश्मीर में हिंदुओं की संख्या कम है, ठीक है। तो वहाँ हिंदू भी अल्पसंख्यक हैं क्योंकि वहाँ हिंदुओं की संख्या कम है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन तो आपको क्लियर हो गया होगा, अल्पसंख्यक वर्ग क्या है, यानी कि समाज के अंदर जिस धर्म को मानने वाले लोगों की संख्या कम हो तो वह हो गया अल्पसंख्यक, ठीक है।
अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, अस्पृश्यता या छुआछूत क्या है? ये बहुत ही घृणित टॉपिक है, है ना, लेकिन अभी हमारे देश में, ठीक है, जो कि हमारे देश की अखंडता के लिए भी खतरा है एक हिसाब से, है ना। चलो पढ़ते हैं पहले, फिर समझेंगे। अस्पृश्यता जाति का एक बहुत ही घृणित एवं दूषित पहलू है, बहुत ही खतरनाक है ये, ठीक है, दूषित है, गंदा है बहुत, जो धार्मिक एवं कर्मकांडीय दृष्टि से शुद्धता एवं अशुद्धता के आधार पर टिकी है छुआछूत, ठीक है, यानी कि कौन व्यक्ति शुद्ध है कौन अशुद्ध है, इसके आधार पर ये टिका हुआ है पूरा सिस्टम, है ना। अस्पृश्य जातियाँ वे जातियाँ हैं जिनके स्पर्श से व्यक्ति अपवित्र हो जाए और उसे पवित्र होने के लिए कुछ क्रियाएं करनी पड़े, यानी कि अपवित्र हो जाता है, मतलब वे जातियाँ जिन्हें छूने से कोई व्यक्ति अपवित्र हो जाए, जैसे कोई जाति है, है ना, ये, और इसे छूने से ही कोई व्यक्ति अपवित्र हो जाए, ठीक है, और उसे पवित्र होने के लिए, अपने आप को पवित्र करने के लिए कुछ क्रियाएं करना पड़े, ठीक है, मतलब कुछ क्रियाएं क्या होती थी, जैसे कोई निम्न जाति का व्यक्ति है और एक उच्च जाति का व्यक्ति है, वो उसे छुएगा, टच करेगा, तो क्या है, वो हो जाएगा अपवित्र। और पवित्र होने के लिए उसे कुछ क्रियाएं करना पड़े, जैसे कि अपने आप को वो गंगा जल से धुले, ठीक है, तो यही था छुआछूत, ठीक। हमारे देश में आज भी अनेक ऐसी जातियां हैं जिन्हें अछूत माना जाता है। अछूत का मतलब जिन्हें छूने भरने से हम क्या हो जाएंगे, बस छूने से अपवित्र हो जाएंगे, ठीक है। तो हमें उसके लिए बहुत सी क्रियाएं करनी पड़ेंगी, अपने आप को मतलब पवित्र करना पड़ेगा, ठीक है। तो अछूत जातियों के साथ बहुत कुछ होता था, जैसे कि अगर वो, अ, उच्च जातियों के लोग जिस नल से पानी पी रहे हैं तो वो निम्न जाति के लोग वहाँ से नहीं पी सकते हैं, वो उस नल को अगर छू लेंगे तो वो नल भी अपवित्र हो जाएगा, ठीक है। बताओ, एक प्यासा व्यक्ति पानी तक नहीं पी सकता है ना, प्यासे की कोई जात नहीं होती है ना, जो व्यक्ति प्यास से तड़प के मर जाए भले, लेकिन पानी नहीं पी सकता वो, तो है ना, ये बहुत ही घृणित। सामाजिक एवं आर्थिक दृष्टि से काफ़ी पिछड़ी हुई, मतलब ये जातियाँ हैं जिनकी स्थिति बहुत ज़्यादा ख़राब है, मतलब ये पिछड़े हुए लोग हैं जिनकी स्थिति बहुत ज़्यादा कैसी है, ख़राब है। हालांकि अगर कोई निम्न जाति का व्यक्ति, जैसे वो, अ, अछूत है, अगर वो हाई लेवल पे पहुंच गया है, मतलब उस पर कोई मंत्री संतरी बन गया है, तो लोग उससे घृणा नहीं करते, है ना, उसके यहाँ जाते हैं आराम से, खाते पीते भी हैं। लेकिन कोई निम्न, मतलब कोई व्यक्ति गरीब है तो गरीब तक ये सारी चीज़ें सहमत मतलब होती हैं, ठीक है। तो हालांकि ये बहुत ही गलत है एक दूसरे से घृणा करना, क्योंकि अगर व्यक्ति एक दूसरे से अलग ही दूर दूर रहेंगे तो देश तरक्की कैसे करेगा, है ना, कोई किसी का साथ नहीं देगा तो। तो ऐसी चीज़ें नहीं होनी चाहिए। I hope आपको ये दोनों क्वेश्चन क्लियर हो गए होंगे। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक करें और अपनी सभी दोस्तों के शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और चैनल फर्स्ट टाइम आए हैं तो नीचे जो सब्सक्राइब बटन है उसे दबाइए, साथ ही घंटे वाले आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे बिल्कुल टाइम पर। और कोई डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। कोई सजेशन देना है तो भी कमेंट करके हमें बता दें। धन्यवाद।